नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। हर एक question exam point of view से इंपॉर्टेंट है और डेफिनेटली आने वाले exam में आपकी सहायता करेगा। अब देखिए, आपको पता है पेपर वन में जो है वो तीस नंबर की जो है वो HIMACHAL GK ही जो है वो पूछी जाएगी। तो तीस नंबर की HIMACHAL GK पूछी जाएगी तो डेफिनेटली जैसे कि कंडक्टर के exam में, पीछे एच एस के exam में और उससे पीछे वाले एग्जाम्स में भी आपको हेल्प मिली है, आगे आने वाले एग्जाम्स में भी जो है वो डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर वन से जो है वो डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन में देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर Anchaliya folk songs are sung by which of the following community. तो बोलते हैं कि एंचलिया ये जो लोकगीत है ये निम्नलिखित में से किस समुदाय द्वारा जो है वो गाया जाता है। देखिए एंचलिया फोक फोक सॉन्ग की बात करें तो ये जो है वो कौन सी कम्युनिटी के द्वारा गाया जाता है, ये फार्मिंग कम्युनिटी के द्वारा जो है वो गाया जाता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अगर हम बात करते हैं इस सॉन्ग की, जो फोक सॉन्ग है इसके बारे में पूरी बात किस तरह से है, तो आपको थोड़ा सा डिटेल से जो है वो पता होना चाहिए कि किस तरह से जो है वो इस फोक सॉन्ग की पूरी बात है। देखिए ये जो एंचलिया फोक सॉन्ग है ना, फोक सॉन्ग है ना, ये एक धार्मिक रूप से जो है वो गाया जाता है, धार्मिक गीत इसको कहते हैं। और एंचली गाने को जो है वो दुल्हन के घर में जो है वो किसान समुदाय में जो है वो आम रूप से जो है वो गाया जाता है। देखिए पुरुष लोग जो है इसको जो है वो विवाहित जोड़े होते हैं, विवाहित जोड़े होते हैं, उनके घरों में जाकर जो है वो इसको गाया जाता है। धार्मिक होता है एक तरह से, तो आप समझ सकते हैं कि इसमें किस तरह के गीत गाए जाते होंगे। इसमें भगवान शिव के गीत गाए जाते हैं, भगवान राम के गीत गाए जाते हैं, देवताओं के विवाह की घटनाओं को जो है वो इसमें बताया जाता है। और आपने ध्यान रखना है कि चंबा और पांगी यहाँ के जो पेशेवर गायक हैं ना, ये इसको गाते हैं, ये भी आपने ध्यान रखना है। और इसमें ये मुख्य रूप से ध्यान रखें कि ये एक रिलीजियस सॉन्ग है और किस तरह से जो है वो गाया जाता है, किस तरह से प्रीवियसली लोक गीतों से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, वो भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा जा चुका है गंभीरी फोक सॉन्ग के बारे में। ये जो है वो बिलासपुर का एक प्रसिद्ध जो है वो लोक लोकगीत है। और मोहना लोकगीत के बारे में पूछा जा चुका है। इसमें इसमें भी मोहना की कहानी को बताया गया है। मोहना जो है वो अपने भाई की जान को बचाने के लिए जो था फांसी के तख्त पर चढ़ गया था, तो ये भी बिलासपुर का है। और कांग जो चंबा है, चंबा के तो बहुत सारे फेमस हैं, जैसे कि फुलमू रांझा हो गया, कुंजू चंचलो हो गया, राजा गद्दन हो गया, और सुनहरी गीत हो गया यहाँ का, लच्छी गीत हो, हो गया यहाँ का। ये सारे यहाँ के फे, फेमस हैं। और अगर उसी तरह हम कांगड़ा की बात करते हैं तो कांगड़ा में भी जो है वो सूलिया टंगोई की मेरी जान एक मुख्य रूप से फेमस है। यहाँ पर हरि सिंह राजा एक फेमस है, नूरपुरे दी खतरेड़ी है यहाँ पर फेमस है। तो ये सारे आपने ध्यान रखने हैं कि इस तरह के लोकगीतों के बारे में पहले पूछा जा चुका है। एंचलियाँ हमने नया वन एक डिस्कस किया जो फार्मिंग कम्युनिटी को बिलोंग करता है और धार्मिक रूप से गाया जाता है, तो ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं बोलते हैं to which language Hindu religious books brought from Jwalamukhi temple were translated from Sanskrit. तो देखो ज्वालामुखी का टेंपल जो था वो उसको लूटा गया था और वहाँ पर जो किताबें थी उनको उनको जो था संस्कृत से जो था वो ट्रांसलेट कर दिया गया था, परंतु कौन सी भाषा में जो था वो उनको ट्रांसलेट किया गया था ये पूछा जाता है। तो उनको फारसी, पर्शियन में जो था वो ट्रांसलेट किया था। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। इसके पीछे की पूरी बात, पूरी कहानी जो है वो किस तरह से है वो आपको पता होना चाहिए कि पूरी पूरी बात जो था वो हुई क्या थी, कब जो था वो लूटा गया था और कि जब लूटा गया था तो किस तरह से कौन वहाँ का राजा था। देखिए बात है थर्टीन थर्टी सेवन में, थर्टीन थर्टी सेवन की मोहम्मद बिन तुगलक जो था, मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो कांगड़ा आता है और वो कांगड़ा के ऊपर जो है वो आकर अटैक करता है। उस टाइम जो था वो आपने ध्यान रखना है कि कांगड़ा के ऊपर तो अटैक किया गया परंतु इस तरह से डिस्ट्रॉय नहीं किया गया। परंतु जब 1365 का टाइम आता है तो उस टाइम फिरोज शाह तुगलक जो है वो यहाँ पर आक्रमण करता है और फिरोज शाह तुगलक जब आक्रमण करता है ना तो वो बहुत तबाही जो है वो यहाँ पर मचाता है। उसने क्या किया, फिरोज शाह तुगलक ने ज्वालामुखी मंदिर में कहा जाता है लगभग 1300 के किताब पुस्तकें थी, वो संस्कृत में थी सारी की सारी, उनका ट्रांसलेशन फारसी में करवाया गया और इन पुस्तकों को जो था वो फिर नाम कुछ और नाम दे दिया गया। इनको नाम दलील फिरोज शाही नाम जो था वो इनको दे दिया था। ये भी आपने ध्यान रखना है, दलील फिरोज शाही नाम इनको दे दिया था और खालिद खानी के द्वारा जो था वो इनको ट्रांसलेट किया गया था। तो ये भी पूछा जा सकता है किसने ट्रांसलेट किया था, क्या नाम था, कौन से मंदिर की किताबें थी, किसका कार्यकाल था, फिरोज शाह तुगलक था। और आपने साथ में ध्यान रखना है कि रूपचंद जो था वो यहाँ का राजा हुआ करता था उस टाइम जब ये आक्रमण जो था वो हुआ था। फिरोज शाह तुगलक ने जब आक्रमण किया था तो रूपचंद यहाँ का राजा होता था। उससे पहले 1337 का अटैक हमने पढ़ लिया। 1009 ईस्वी में भी जो था वो यहाँ पर अटैक हुआ था जो मोहम्मद महमूद गजनवी के द्वारा जो था वो अटैक किया गया था। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे डेफिनेटली, आपको पता होना चाहिए डिटेल में हर एक क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन भी इसी तरह से यहाँ से रिलेट करता है। बोलते हैं who described the invasion of Mahmud Ghaznavi on Nagarkot in Tarikh Yamini. तो बोलते हैं तारीख यामिनी में नगरकोट पर महमूद गजनवी के आक्रमण का वर्णन जो है वो किसने किया है। देखिए महमूद गजनवी के द्वारा जो नगरकोट पर आक्रमण किया गया था ना उसका वर्णन किया गया है किताब में। अब उसका वर्णन किया गया जिस किताब में उसका नाम था, उसका नाम भी ज़रूरी है, उसका नाम था तारीख यामिनी। तारीख यामिनी उसका नाम था, परंतु कहते हैं कि ये ये जो था वो किया किसके द्वारा गया था, किसने इसको डिस्क्राइब किया था, तो ये उतबी के द्वारा जो था वो किया गया था। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। एक और क्वेश्चन exam में पूछा जाता है कि उतबी ने जो था वो नगरकोट को क्या कहकर जो था वो संबोधित जो था वो किया था। तो उतबी ने नगरकोट को अपनी किताब में जो था वो नगरकोट को भीमनगर कहकर जो था वो संबोधित किया था। ये भी आप ज़रूर ध्यान रखें कि किस, या फिर क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि किसने अपनी किताब में जो था वो नगरकोट को भीमनगर कहकर संबोधित किया था, तो ये उतबी के द्वारा किया गया था। ये महमूद गजनवी का जो था वो दरबारी हुआ करता था, इसके इनके दरबार में जो था वो हुआ करता था। अब महमूद गजनवी के दरबार में होता था तो आपने ध्यान रखना है कि इसने नगरकोट को 1009 में जो था वो लूटा था।
आपने एक और बात यहाँ पर ध्यान रख लेनी है जो इंडिया जीके में पूछी जाती है कि सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था। तो 1025 में जो था वो सोमनाथ मंदिर को जो था वो महमूद गजनवी के द्वारा जो था वो लूटा गया था। महमूद गजनवी के दरबार में जो फेमस विद्वान हुआ करते थे वो उनमें से जो था वो एक उतबी होते थे, फिरदौसी भी इनके दरबार में होते थे। फिरदौसी के अलावा अलबरूनी भी इनके दरबार में जो था वो, वो विद्वान जो था वो हुआ करते थे। तो ये सारे के सारे इनके विद्वान थे। ये जो तारीख़ यामिनी की रचना की गई थी, तारीख़ यामिनी की रचना में जो है वो महमूद के जीवन के बारे में बहुत कुछ जो है वो बताया गया है यहाँ पर। ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि किस किताब में बताया गया है, तो तारीख़ यामिनी में जो है वो बताया गया है। ठीक है जी, आपको पता चल गया, आपको डाउट तो नहीं रहा यहाँ से। तो यहाँ से जो भी क्वेश्चन बनेंगे वो आपने होपफुली नोट किए होंगे। क्या क्या क्वेश्चन बने एक बार फिर से रिवाइज करवाता हूँ। एक तो अटैक कब किया, 1009 में किया। इनका दरबारी था उतबी, उसके द्वारा कौन सी किताब लिखी गई, तारीख़ यामिनी किताब जो था वो इसके द्वारा लिखी गई। इसने नगरकोट को क्या कहकर संबोधित किया, तो भीमनगर कहकर जो था वो इसने संबोधित किया। इसने जो था, इसने महमूद के बारे में जो था वो बहुत डिटेल में अपनी किताब तारीख़ यामिनी में जो है वो मेंशन कर रखा है। और महमूद के जो था वो दरबारी थे अलबरूनी, उतबी, फिरदौसी, ये भी ध्यान रखें। सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था, एक हज़ार पच्चीस में जो था वो लूटा था। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं who was appointed by Akbar to acquire the Kangra fort in 1573। तो अकबर के द्वारा जो था वो कांगड़ा किले को 1573 में अपने अधीन लेने के लिए, उसको अधिग्रहण करने के लिए जो था वो किसको भेजा गया था। अब देखो अकबर ने कोशिश तो चाहे बहुत की थी परंतु कांगड़ा किले को नहीं जीत पाया था। वो स्पेसिफिक रूप से हम कांगड़ा किले की बात कर रहे हैं, तो कांगड़ा किले को वो नहीं जीत पाया था। 1573 के टाइम की बात करते हैं कि अकबर के द्वारा जो था वो किसको भेजा गया था कि जा भाई तू जाए और नगरकोट किले को अपने अधीन जो था वो कर ले। तो ये भेजा गया था किसको, आपने ध्यान रखना है राजा टोडरमल को जो था वो भेजा गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है। क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है, क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ लिया जाता है कि 1573 में अकबर ने किसको भेजा था, तो टोडरमल को जो था वो भेजा था। इससे पहले 1572 में अकबर के द्वारा आर्मी सेंड की गई थी। उस आर्मी को जो था वो खान जहां हुसैन कुली खान की अध्यक्षता में जो था वो सेंड किया गया था। ये भी आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि टोडरमल जो था ना, अकबर जब अकबर ने टोडरमल को तो भेजा था, टोडरमल ने जो था यहाँ पर 66 विलेजेस को जो था वो अपने अधीन ले लिया था। जो रिहलू का इलाका, रिहलू का इलाका जो चंबा के साथ डिस्प्यूटेड था ना, उसको भी अपने अधीन ले लिया था। बट वो कांगड़ा किले को जो था वो अपने अधीन नहीं कर पाया था। कांगड़ा किले को अपने अधीन नहीं कर पाया था। और उसके बाद भी जो था वो कांगड़ा किले को अपने अधीन लेने के प्रयत्न जो था वो जारी रहे थे। ये प्रयत्न जो था वो जहांगीर के टाइम तक चलते रहे। और जहांगीर जो है फिर सिक्सटीन ट्वेंटी, सिक्सटीन।
22 में, 1622 में जो है वो कांगड़ा में, कांगड़ा घूमने भी आता है नूरजहाँ के साथ। नूरजहाँ उनकी पत्नी थी। और जहांगीर जब आता है तो उस टाइम नूरपुर के जो राजा हुआ करते थे जगत सिंह, उनके द्वारा जो था वो नूरजहाँ को सम्मान देते हुए जो है वो नूरपुर का नाम जो था वो धमेरी से बदलकर नूरपुर जो था वो रख दिया गया था। ये भी ध्यान रखें। आपने साथ में ध्यान रखना है कि जहांगीर को इतना पसंद ये एरिया आया था कि वहाँ पर ये महल बनाना चाहता था, परंतु जगत सिंह भी यहाँ से डर गया कि अगर कहीं यहाँ पर महल बना लिया तो मेरी प्राइवेसी भंग हो जाएगी। तो उसने क्या किया, उसने मनगढ़ंत कहानियाँ सुना दी उसको ऐसे ही, यहाँ के लोगों को एक अलग तरह की बीमारी है, उनके गले बहुत बड़े बड़े हैं, तो यहाँ की हवा ही ऐसी है। उसने कुछ ऐसा ऐसी कहानियाँ बना दी कि नूरजहाँ इतनी खूबसूरत होती थी, उसने सोचा कि अगर वो कहीं वहाँ पर रही तो वो भी जो है वो उस तरह की हो जाएगी, तो उसने वहाँ पर महल बनाने से इनकार कर दिया था। परंतु यहाँ पर एक और बात इंपॉर्टेंट रखने वाली ये है कि कांगड़ा किले का जो लास्ट मुगल किलेदार था वो कौन था, वो था सैफ अली खान। उनके बारे, उसके बारे में पूछा जाता है कि सैफ अली खान था, तो ये आपने अंतिम मुगल किलेदार जो है वो ध्यान रखना है कि कौन था। तो इस तरह से अलग अलग क्वेश्चंस यहाँ से बने, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बने अगर आपने पढ़े हैं तो ध्यान से सुनने हैं, अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो नोट करने हैं साथ में, क्योंकि ये HIMACHAL GK के क्वेश्चन है। हर एक exam में हिमाचल का कोई सा भी exam है, चाहे राज्य चयन आयोग का होगा, पब्लिक सर्विस कमीशन का होगा, और भी कोई exam होगा आपका जहाँ पर HIMACHAL GK पूछी जाएगी, ये क्वेश्चन आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प जो है वो करेंगे। आगे बोलते हैं Kot Kutlehar was the capital of which among the following. तो बोलते हैं कोट कुटलैहड़ जो था वो किसकी राजधानी थी निम्नलिखित में से। अब यहाँ पर ना कोई रियासत का नाम नहीं दिया गया है, यहाँ पर नाम दिया गया है राजा का नाम। तो कोट कहलूर बोलते हैं कौन से राजा की राजधानी जो था वो हुआ करती थी। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कोट कहलूर की कि ये किसकी राजधानी जो था वो हुआ करती थी, तो ये राजधानी हुआ करती थी राजा जसपाल की। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। राजा जसपाल की जो है वो ये राजधानी रह चुकी है। अभी हम कोट कहलूर के बारे में जब इम्पोर्टेंट जानेंगे ना, यहाँ पर डिटेल से थोड़ा सा जानेंगे तो आपके कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर जो है वो यहाँ से हो जाएंगे। अब कोट कुटलहर ना, ये तो राजा के बारे में आपने जान लिया, जसपाल के बारे में, परंतु कोट कुटलैहड़ जो है वो राजधानी कहाँ की हुआ करती थी, ये राजधानी हुआ करती थी कुटलैहड़ रियासत की। ये आपने ध्यान रखना है कौन सी रियासत की हुआ करती थी, कुटलैहड़ रियासत की ये राजधानी जो था वो हुआ करती थी। अभी जो कुटलैहड़ रियासत थी ना, ये रियासत किसके द्वारा स्थापित किया गई की गई थी, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये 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 जो था ये जसपाल के द्वारा ही जो था वो स्थापित की गई थी और जसपाल ने जो था वो अपनी राजधानी बनाई थी कोट कहलूर में। ये नोट करें। साथ में ही आपने ध्यान रखना है कि कुटलैहड़ रियासत जो था वो इस यहाँ पर 1758 में घमंड चंद ने जो था वो कब्जा कर लिया था और संसार चंद जब आया ना तो संसार चंद ने 1786 में कुटलैहड़ कुटलैहड़ पर कब्जा किया और इसके बाद यहाँ पर गोरखाओं ने जो था वो इसे आज़ाद करवाया था।
और उसके बाद गोरखाओं ने तो आज़ाद करवाया, परंतु फिर सिखों का टाइम आ गया। 1809 में ये सिखों के अधीन चली गई थी। एलाइड जैसे exam में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कब कुटलैहड़ रियासत जो था वो सिखों के अधीन गई थी, तो 1809 में जो था ये सिखों के अधीन जो था वो आ गई थी। ये नोट करना था यहाँ से। और प्रेजेंट टाइम में अगर हम इसकी बात करते हैं ना, तो कुटलैहड़ रियासत जो है वो ऊना जिला का हिस्सा थी और कांगड़ा रियासत से टूट कर जो था ये बनी थी, ये भी ध्यान रखें। ठीक है जी, ये सारे क्वेश्चंस आपको पता चले यहाँ से कि क्या क्या था। जसपाल यहाँ के राजा हुए जिन्होंने इस रियासत की स्थापना की, राजधानी भी इनके द्वारा ही जो था वो बनाया गया था। साथ में आपने यहाँ पर ध्यान रखना है घमंड चंद, संसार चंद कब कब आक्रमण यहाँ पर कब्जा कर लिया, फिर सिखों के अधीन कब आई जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। गोरखाओं ने इसको आज़ाद करवाया, परंतु फिर ये सिखों के अधीन आ गई और सिखों के अधीन ही अठारह सौ नौ में आई थी। ठीक है जी, ये क्वेश्चन यहाँ से हुए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है in which year Rajiv Gandhi Gramin Vidyutikaran Yojana was launched. तो ये जो राजीव राजीव गांधी विद्युत ग्रामीण विद्युतीकरण योजना थी इसको कब लॉन्च किया गया था? कई बार ही इस तरह की प्रीवियस योजनाएं पूछी गई हैं exam में, तो यहाँ से जो ध्यान देने लायक बात है कि इसकी इस ये योजना कब लॉन्च की गई थी, तो 2005 की ये बात है। ऑप्शन बी आपने यहाँ से नोट करना है कि ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। हिमाचल की हिस्ट्री में ना कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं आती रही, उन योजनाओं के बारे में पहले भी exam में पूछा जा चुका है, डेफिनेटली आगे भी पूछा जाएगा, क्योंकि ये योजनाएं एक बार जब पूछ ली गई ना तो ये एक बार जो क्वेश्चन बुक होती है ना उसमें आ गई तो वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। 2005 में क्या हुआ था? 2005 में विंटर सेशन जो हमारी स्टेट असेंबली का जो था ना, ये शिमला, पहले तो देखो शिमला में ही सेशन होता था, परंतु शिमला के बाहर भी ये ऑर्गेनाइज होने लगा 2005 में, और धर्मशाला में जो था वो ऑर्गेनाइज हुआ था। अभी आपको पता है विंटर सेशन चला हुआ है और वो कहाँ पर चला हुआ है? वो धर्मशाला में चला हुआ है। ये पहली बार हुआ था 2005 में। तो प्रेजेंट सिनेरियो के साथ अगर आप जोड़ेंगे तो अच्छे से याद रहेगा। उससे पहले क्या हुआ था? उससे पहले उन्नीस सौ निन्यानवे में, 1999 और 2000 में जो था वो एक योजना आई थी जिसका नाम था नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम। ये भी ध्यान रखना है। और एग्जैक्टली 1999 में क्या हुआ था? 1999 में आपने ध्यान रखना है कि परमवीर चक्र जो था वो दिया गया था कैप्टन विक्रम बत्रा जी को। कैप्टन विक्रम बत्रा जी को कारगिल कारगिल वॉर जब चला था ना तो वहाँ पर ऑपरेशन चला था, एक ऑपरेशन विजय, जहाँ पर ये शहीद हुए थे, तो उस दौरान जो था वो इनको ये दिया गया था। ये आपने ध्यान रखना है। साथ में आपने क्या ध्यान रखना है कि एक exam में हिम स्वयं योजना के बारे में पूछा था। कौन सी योजना? हिम स्वयं योजना बहुत बार पूछा गया है, इसमें रिपीट कर करके एच एस एलाइड के exam में पूछा गया है। हिम स्वयं योजना, ये योजना कब लॉन्च हुई थी? ये 2008 में जो था वो योजना लॉन्च हुई थी, ये आपने यहाँ से नोट करना है। 2008 में एक और इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल मूवमेंट हिमाचल के लिए हुई, जब 2008 में जो कालका शिमला रेलवे लाइन है उसको यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में जो था वो शामिल किया गया था। 2008 आपने वहाँ से भी नोट करना है।
तो ये नो आपने दोनों लिंक कर लिए ना, अब आपको नहीं भूल सकते दोनों के दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं in which year Kardang Gompa was renovated by Lama Norbu Jonangpa. तो बोलते हैं कि कारदंग गोम्पा जो कि लाहौल स्पीति में स्थित है, इसका जीर्णोद्धार की बात की गई है कि लामा नोरबू गोजांगवा के द्वारा जो था वो इसको कब जीर्णोद्धार जो था वो करवाया गया था, कब इसको रेनोवेट करवाया गया था। नायब तहसीलदार का exam का इस तरह के क्वेश्चन बन, बने थे पहले नायब तहसीलदार के exam में। अगर हम बात करते हैं ना कारदंग मोनेस्ट्री की, तो ये लाहौल स्पीति में स्थित है। लगभग लगभग 900 ईस्वी में ये ये बना था, ये मोनेस्ट्री बनी थी और 1912 की ये बात है जब इसको रेनोवेट जो था वो करवाया गया था। किस कब? 1912 में। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। लामा नोरबू के द्वारा जो था वो इसको रेनोवेट करवाया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। लगभग 900 900 जो एडी है ना, 900 एडी में जो था ये बनी थी, ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर ना बहुत बड़ी लाइब्रेरी है कैंग्यूर और तेंग्यूर, जो कि कलेक्शन है, जो कलेक्शन है कैंग्यूर और तेंग्यूर की ना, वो यहाँ की लाइब्रेरी में जो है वो अवेलेबल है कारदंग मोनेस्ट्री की। जो मोनेस्ट्रीज है ना हिमाचल की, वो भी पूछी जाती हैं, जैसे कि ताबो मोनेस्ट्री जो था, ताबो मोनेस्ट्री को 1996 में 1996 में इस मोनेस्ट्री को बने हुए जो था वो 1000 वर्ष जो था वो पूरे हो गए थे। मतलब ये मोनेस्ट्री बनी कब थी? 996 एडी में जो था ये बनी थी, ये आपने ध्यान रखना है। और 1996 में जब 1000 साल पूरे हुए थे तो दलाई लामा के द्वारा जो था वो इसको रिप्रेजेंट यहाँ पर लोगों को किया गया था, संबोधित किया गया था। तायूल मोनेस्ट्री भी है, सेवनटीन्थ सेंचुरी में जो था ये बनी थी, लामा सारजा रिनचेन के द्वारा ये बनवाई गई थी। साशूर मोनेस्ट्री है, ये भी लाहौल स्पीति में ही जो है वो स्थित है। गेमूर मोनेस्ट्री है, ये भी लाहौल स्पीति में ही स्थित है। गुरु घंटाल गोम्पा है, ये भी लाहौल स्पीति में स्थित है। गुरु घंटाल गोम्पा चंद्रा और भागा नदियों के संगम स्थान के पास ही जो है वो स्थित है। ऐसे ये तुपचलिंग विलेज में स्थित है, ये ध्यान रखें एग्जैक्टली। परंतु चंद्रा और भागा नदियां जो है तांदी नामक विलेज में जो है वो आकर मिलती हैं, तो आगे चलकर ये चेनाब का रूप जो है वो धारण कर लेती हैं। चंद्रा और भागा हमारे पास वैलीज भी हैं, ग्लेशियर्स भी हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बने थे। और हमने फिलहाल हमने मोनेस्ट्रीज को ही रिवाइज किया, जो लाहौल स्पीति की इंपॉर्टेंट वन मोनेस्ट्रीज हैं वो हमने रिवाइज कर ली। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलते हैं on May nineteen eighteen fifteen sorry अठारह सौ पंद्रह during the Anglo Gorkha war Bhakti Thapa was killed in which of the following fort. तो बोलते हैं जी कि ये 1815 की बात थी, एंग्लो गोरखा वॉर चला हुआ था, भक्ति थापा जो था वो इस पर मारा गया, परंतु बोलते हैं कौन से फोर्ट में ये मारा गया था, कौन से किले में जो था ये मारा गया था। तो 1815 की ये बात है जब जब एंग्लो एंग्लो गोरखा वॉर ये हुआ था और इसमें भक्ति थापा जो है वो मारा जाता है, जो कि गोरखाओं के लिए एक बहुत बड़ी हानि होती है और इसके बाद तो ये एक तरह से टूट भी जाते हैं। 1815 में जब ये मारा जाता है ना, तो सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था अंग्रेजी सेना का, तो डेविड डेविड ऑक्टरलोनी जो था वो नेतृत्व कर रहे थे और और अमर सिंह थापा जो था वो मल्लौन के किले में चला गया था जहां पर वो मारा गया था। ऑप्शन बी जो है वो मल्लौन किला सही है।
देखो, कहा जाता है ना कि जब गोरखाओं को यहाँ पर इनवाइट किया गया था ना कांगड़ा के ऊपर आक्रमण करने के लिए, तो इन्होंने बहुत क्रूरता के साथ आक्रमण किया था। ये इतनी क्रूरता के साथ आक्रमण करते थे कि ये देखते भी नहीं थे कि इंसान को काट रहे हैं कि जानवर को काट रहे हैं, इतने खतरनाक तरीके से जो था ये आक्रमण करते थे। अब इन्होंने वहाँ पर तो आक्रमण कर दिया, परंतु ब्रिटिशर्स को जो था ये हरा नहीं पाए। और मल्लौन के किले में अब भक्ति जो ये ये था ना भक्ति थापा, भक्ति थापा जो है ये इनका बहादुर, एक बड़ा ही बहादुर सिपाही था, सरदार आप कहेंगे, वो जो है वो मारा जाता है। उसके बाद इनकी एक तरह से आप कहेंगे रीढ़ की हड्डी टूट जाती है और पूरी तरह से ये काम नहीं कर पाते। फिर बाद में चलकर संगौली की संधि होती है और इनको वापस जो है वो नेपाल भेज दिया जाता है, सुरक्षित नेपाल भेज दिया जाता है। तो वो पूरा सिनेरियो जो था वो हुआ था। परंतु इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि गोरखा गोरखा जो था वो आए कब थे यहाँ पर, ये भी क्वेश्चन क्योंकि exam में बना है। तो गोरखाओं का आपने ध्यान रखना है कि गोरखा अपने सेनापति अमर सिंह थापा के नेतृत्व में जो था वो लगभग अठारह सौ पाँच छः के करीब यहाँ पर पहुँच गए थे। 1806 में अमर सिंह थापा ने महल मोरिया में जो था वो संसार चंद को पराजित भी जो था वो कर लिया था। बाद में चलकर 1809 में ज्वालामुखी में एक संधि होती है जहाँ पर महाराजा रणजीत सिंह से जो है वो संसार चंद एक संधि करता है और सहायता माँगता है, और फिर अंग्रेजों की इंटरफेरेंस भी जो है धीरे धीरे यहाँ पर हो जाती है। आगे बोलते हैं Manchand which is mixed mixture of Hindi and Tibetan is spoken by which of the following. तो मंछित बोलते हैं ये भाषा की एक प्रकार है, तो बोलते हैं कि ये जो है ये तिब्बती और हिंदी भाषा का जो है वो मिश्रण है, परंतु कौन से लोगों के द्वारा जो है ये बोली जाती है। अगर हम मंचित की बात करते हैं ना तो ये भाषा का तो पता चल गया आपको कि किस भाषा का मिश्रण है ये, परंतु ये बोली कौन से लोगों के द्वारा जाती है, तो ये बोली जाती है स्वांगलास के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। स्वांगला ट्राइब के बारे में हम बहुत बार रिवाइज कर चुके हैं। इनके बीच में ना अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे कि भोटी भाषा बोली जाती है, चिनाली भाषा इनके बीच में बोली जाती है। इनके बीच में जो ब्याह के प्रकार होते हैं, इनके मैरिज के प्रकार होते हैं, उसमें रुस्ता ते ब्याह आ जाता है, उसमें मजमी ब्याह आ जाता है, ये जो है वो मुख्य रूप से होते हैं। इनके बीच में जो भोजन होता है उसमें चिलरा, जो जौ की रोटी होती है उसको चिलरा ये कहते हैं, चिलरा इनके बीच में मुख्य रूप से भोजन का एक प्रकार है। और अस्थाई जो स्थानीय रूप से ये शराब जो बनाते हैं उसको छांग कहते हैं, छांग जो है वो उसको कहा जाता है, जो स्थानीय रूप से शराब जो है वो उनके द्वारा बनाई जाती है। ठीक है जी, ये क्वेश्चन जैसे चिलरा हो गया, छांग हो गया, स्वांगलास के मैरिज के टाइप हो गए, इनकी भाषाएं हो गई, ये पत्तन घाटी, पत्तन घाटी और चंद्रभागा घाटी जो है ना यहाँ पर ये मुख्य रूप से जनजाति पाई जाती है, ये भी ध्यान रखें। पत्तन और जो चंद्रभागा घाटी है लाहौल स्पीति की, वहाँ पर ये ट्राइब पाई जाती है। ठीक है जी, ये सारी चीज़ें यहाँ से नोट करनी है, आपने एक एक पॉइंट को ध्यान से सुनना है ताकि exam में पूछा जाए तो माइंड में चीज़ें क्लैश करें क्लैश और आपको बिल्कुल एक्यूरेट आंसर करने में जो है वो हेल्प मिल सके। PGT paper 1 आपको पता है पिछले कल ही जो था वो क्या हुआ था, जो पीजीटी लेक्चर, स्कूल लेक्चर का जो शेड्यूल है ना, शेड्यूल क्या कहेंगे आप, कहेंगे कि जो रिजेक्शन लिस्ट थी ना मैथमेटिक्स की, वो एक तरह से डाली गई थी जिन बच्चों ने फीस नहीं दी थी मैथमेटिक्स की, तो मैंने TELEGRAM पर शेयर की थी। तो इसका मतलब है कि प्रोसेस जो है वो कहीं ना कहीं पर चल पड़ी है अब। तो अगर आप इस लेक्चरर PGT PAPER 1 के लिए जो है वो टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अभी नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको पता नहीं कब मिलेगी। इससे पहले 4-5 साल पहले exam हुआ था, डेफिनेटली आगे आने वाले टाइम में कब होगा कुछ नहीं कह सकते। तो इस बार अपॉर्चुनिटी को हाथ से जाने मत दें। नेगेटिव मार्किंग है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, यही एक सॉल्यूशन है। जहाँ से भी करें टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करनी है अगर आपको, तो हमने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, वहाँ से आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं when did people's movement famous as Dhandra struggle took place in Kahlur state. तो बोलते हैं कहलूर राज्य में ढांडरा संघर्ष, जिसे जन आंदोलन भी कहा जाता है, ये कब हुआ था? तो कहलूर में हुआ, कहलूर यानी कि बिलासपुर प्रेजेंट टाइम का, बिलासपुर में जो था ये हुआ था ढांडरा आंदोलन, और 1930 में जो था ये हुआ था। ऑप्शन सी सही आंसर है। बिलासपुर में ये ढांडरा आंदोलन जो है वो होता है। हम पूरी तरह से समझेंगे सिनेरियो को, तभी आपको पूरे आंदोलन के बारे में पता चलेगा। 1930 में जब ये आंदोलन होता है तो राजा आनंद चंद जो है वो बिलासपुर के राजा जो था वो हुआ करते थे। राजा आनंद चंद ही जो था वो बिलासपुर के अंतिम शासक भी जो था वो थे। जब 1948 में हिमाचल का गठन होता है तो ये मना कर देते हैं कि ये बिलासपुर में नहीं मिलेंगे, तो इनको बिलासपुर का पहले मुख्य आयुक्त बना दिया जाता है। तो क्वेश्चन हमने, ये क्वेश्चन हमने कहाँ पर पढ़ा है? बलोखरा सीरीज में पढ़ा है कि बिलासपुर के पहले मुख्य आयुक्त कौन थे, तो वो थे राजा आनंद चंद। उसके बाद बाद में चलकर इनको जो है वो रियलाइज़ होता है कि नहीं यार, बिलासपुर को मिलाना ही पड़ेगा हिमाचल में, तो जुलाई 1954 को जो है ये बिलासपुर को हिमाचल में विलय कर देते हैं और ये पाँचवें नंबर का जिला जो है वो बनता है। ये तो हो गया इस तरह से। परंतु यहाँ पर जो आंदोलन हुआ था ढांडरा आंदोलन, वो क्या था, उसमें क्या हुआ? देखो ये बात है फरवरी 1930 की। बिलासपुर रियासत में जो है वो भूमि बंदोबस्त के विरोध में, भूमि बंदोबस्त एक कानून लाया जाता है, इसके विरोध में जो है क्या किया जाता है, एक भारी रूप से जन आंदोलन जो है वो किया जाता है। कहा जाता है कि रियासत में जो है वो सरकार के द्वारा बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिए गए थे, प्रजा से जो था वो भ्रष्टाचार एक तरह से हो रहा था और इस बोझ को जब प्रजा नहीं सह पाई तो उनके द्वारा जो था वो विरोध किया गया। इस दौरान ना एक, एक, एक अलग से सिनेरियो बताता हूँ आपको, आपको अच्छा लगेगा जानकर कि क्या क्या चीज़ें होती थी। इस दौरान ना कहते हैं ना कि नमक हरामी नहीं करेंगे, इस तरह से आपने सुना है कि नमक हराम हो गया है ना। तो इस दौरान क्या किया गया, यहाँ पर लून लोटा किया गया, लून लोटा जो था वो यहाँ पर किया गया इस तरह से। अब इसमें क्या था, इसमें क्या था, इसमें एक लोटा यानी कि गड़बी में जो था वो नमक मिलाया गया और सैकड़ों लोगों को जो था वो, वो जो था वो दिया गया। सैकड़ों लोग थोड़ा-थोड़ा पीते होंगे और वहाँ से ना वो एक सहयोगी बन जाते थे, एक दूसरे के साथ नमक हरामी नहीं करते थे।
तो इस तरह से जो था वो किया गया था ताकि लोग जो है वो अपने लोगों के विरुद्ध ना जाएं। और ढांडरा आंदोलन जो है ये हुआ, इसमें डंडा मार्च कराया गया था, तो वहीं से ढांडरा आंदोलन इसका नाम जो था वो पड़ गया था। तो ढांडरा आंदोलन के नाम से इसको कहा गया। और 1930 की ये बात है कि ये होता है। और लून लोटा तो चलो जीके का कोई क्वेश्चन नहीं है, परंतु ये एक हिस्ट्री का हमें है, हिस्ट्री के बारे में हमें पता होना चाहिए कि क्या क्या चीज़ें होती थी। इससे पहले जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है exam में, पूछा जा सकता है कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो बिलासपुर के राजा कौन थे। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर प्रथम विश्व युद्ध के दौरान बिलासपुर के राजा थे राजा विजयचंद, इन्होंने अंग्रेजों की सहायता यहाँ पर की थी। जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तब बिलासपुर के राजा कौन थे, तो राजा हीराचंद बिलासपुर के राजा थे। इन्होंने भी जो था वो अंग्रेजों को सहायता प्रदान जो था वो करवाई थी। ये भी क्वेश्चन यहाँ से बनता है। अच्छा, कहलूर कहलूर हम पढ़ रहे थे ना पहले, तो कहलूर का नाम बिलासपुर कब पड़ा था, या फिर किस कौन से ये राजा हुए जिनके द्वारा जो था वो कहलूर का नाम बदलकर जो था वो ब्यासपुर या फिर बिलासपुर कह दीजिए आपकी बिलासपुर रख दिया गया था, या फिर बिलासपुर शहर की स्थापना भी इनके द्वारा ही की गई थी। ये आपने सिनेरियो बताना है जी कमेंट करके, कौन से थे, कब ये हुआ। एक और बात कि आप एलाइड सर्विस की टेस्ट सीरीज़ भी जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। एलाइड सर्विस की टेस्ट सीरीज़ का लिंक भी जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया है। डायरेक्टली आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं अगर आपको UPI payment करनी है। अभी क्वेश्चन देखें क्या है, बोलते हैं in which year first hydro electric station in Chamba town was commissioned. Chamba शहर की जो पहली जल विद्युत परियोजना थी, जल विद्युत स्टेशन था यहाँ का, वो कब चालू किया गया था, कब कमीशन किया गया था, ये आपने कमेंट करके बताना है। इससे पहले का जो मिशन एलाइड का पार्ट है वहाँ पर हमने ये डिटेल से समझा था, ठीक है जी, डिटेल से मैंने आपको बताया था, तो अभी आप बताएंगे कमेंट करके। TELEGRAM पर अगर ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। TELEGRAM पर ज़रूर जुड़ जाएँ अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं, आने वाले एग्जाम्स में डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है। That's all for today, thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.